OnePlus 6 Oxygen OS Beta 20 for POCO F1 Phone Hi friends, Rajesh here from technobuzz.net आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Oxygen OS Beta 20 के बारे में जो की OnePlus 6 का OS है और POCO F1 के अंदर जो है परफेक्टली काम कर रहा है आप इसके अंदर Google Camera यूज़ कर सकते हैं सारी के सारी applications perfectly काम कर रही है बिल्कुल stable है और बिल्कुल आप इसको अपने phone के अंदर as a daily driver यूज़ कर सकते हैं तो ये वीडियो उसी के अपर है मैं सारी चीज़ें आपको बताऊँगा तो थोड़ा सा वीडियो जो है थोड़ा सा बड़ा हो जटता है तो वीडियो को पूरा end तर देखेगा क्योंकि इसका installation process जो है आपको ठीक तरीके से follow करना है otherwise आप कोई ना कोई बग अपने phone के अंदर देखेंगे तो चलिए बिना देरी करते हुए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये Poco F1 phone है और इसके अंदर आज हमने Android version 9 OnePlus 6 का Oxygen OS Beta 20 version जो है इंस्टॉल कर रखा ये देखें आप about page देख पा रहे हैं सबसे पहले तो मैं कुछ आपको इसके change locks बता देता हूँ जिससे आपको idea हो जाए कि ये version जो है क्यों stable है और क्या क्या चीज़ें इसके अंदर जो है perfectly काम कर रही है तो ये दिखें जो developer की तरफ से जो change log आया है उसमें कुछ चीज़ें mention की गई है fixed ambient display जो pick up and notification को जो ambient display था जो कई बार काम नहीं करता था वो इसके अंदर काम कर रहा है screenshot का जो bug है उसको fix किया गया है Google trusted face यानि Google trusted face में जो face unlock का feature है वो active है और perfectly face unlock इसमें काम कर रहा है जो मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगा आगे साथ इसाथ fixed long screen shot और fixed CTS profile और fixed okay Google detection जो use करते हैं काफी सारे लोग और जो last कुछ previous version में काम नहीं कर था वो perfectly काम कर रहा है one plus के equalizers आपको इसके अंदर मिलते हैं और जो vendor firmware है वो है 9.6.20 beta version का कुछ आपको लोग इस तरीके देखने को मिलता है पूरा पूरा oxygen OS का क्यूप टॉगल्स आपको इस तरीके इस के अंदर देखने को मिलते हैं आपको इसके अंदर जो ही जो ringer mode जो है वो देखने को नहीं मिलता है उसके लिए आप जहे प्ले स्टोर में जाके ringer mode एक application होती है उसको डाउनलोड कर लेंगे उसके बाद जो है ringer mode जो है आपके phone के अंदर आपको क्योग settings पैनल के अंदर देखने को मिल जाएगा जो कि आपको help करेंगा vibrate mode या फिर अपने dial mode पे यानि कि sound mode पे जाने के यह application है ringer mode इसको आपने डाउनलोड कर ला है left side को swipe करते हैं तो आपको इनका जो shelf का option है वो मिल जापा है जिसमें काफी सारे आपको tools होए रहे हैं यहां पे आप देख पाते हैं settings पर जाते हैं तो आपको wallpapers, widgets and home settings से कुछ options मिलते हैं जिसमें आप side down, shelf, double tap to lock, drawer वगयर यह सारी चीज़ें आप इसके अंदर देख पाते हैं ambient display जो है इसक इसके अंदर यूज कर पाते हैं camera जो है आपको इसके अंदर oneplus का ही मिलता है बट उसमें चोटे मोटे bugs होते हैं तो आपको वो यूज करने की ज़रूद महीं आप directly इसके अंदर google camera को install कर सकते हैं यह दिखी मैंने google camera install कर रखा है जिसमें आप जो है pictures को perfectly click कर पा रहे हैं चा प्रफेक्टली काम कर रहा है यह दिखेंगे fingerprint से मैं इसको unlock करता हूं यह दिकी phone unlock हो गया है और face unlock से मैं unlock करता हूं तो यह देखिए face में कोई दिख करती है फाइफ विगेरा हम perfectly उसकर रहे है हमार वाइफाइ मोबाइल डेटा Bluetooth सब कुछ इसमें perfectly काम करता हूँ आपको दिख रहा है क्योंक टेकल में आपको काफी सारे mode मिल जाते हैं जैसे gaming mode reading mode hotspot zen mode और screen recorder का भी option आप देख सकते हैं यहां से आप जाके directly screen की recording भी start कर सकते हैं तो settings में कुछ और चीज़े भी आपको मैं दिखा जिता हूँ यह देखे settings में आपको कुछ layout पूरा oxygen OS का ही देखने का मिलता है display के अंदर आपको sleep, night mode, reading mode, screen calibration के option मिल जाते हैं आपको video enhancer notch display का भी option मिल जाता है अगर आपको hide notch area करना है then notch area आपके POCO F1 phone में hide होता है और notification bar कुछ आपको इस तरीकी का इसके अंदर देखने को मिलता है अगर आप notch चाहते हैं तो वापिस आप notch को यहां सी activate भी कर सकते हैं कौन-कौन से apps जो full screen पर run करना है वो है ambient display का आपको मिल बताया था आप यहां पे clock style आपको चार तरीकी clock style मिलती है जिनको आप यहां पे इसली जाके choose कर सकते हैं आप इसके अंदर light theme या dark theme जो यूज़ करना चाहिए गर सकते हैं essence color को change कर सकते हैं और काफी सारे options और भी मिल जाते हैं जिसे font आप change करना चाहिए तो font change कर लिए डिस्प्ले साइस font size को कम जादा status bar पर आपको क्या क्या चीज़न चाहिए battery percentage उसको activate कर दीचे network speed चाहिए तो इसको भी activate कर दीए और battery bar style चाहिए तो आप उसको भी यहां पर जाके manage कर सकते हैं तो डिस्प्ले में इस सारी चीज़ें आप देख पाते हैं बाकि sound पर चलते हैं तो sound में ring volume, media volume perfectly काम कर रहे हैं यह देखिए कहीं पर देखने को मिल जाते हैं बाकि touch sound, dial pad sounds को आप आसे जाकी easily manage कर पा रहे हैं button and gesture में जाते हैं तो आपको navigation bar के अंदर आपको इनके आपको navigation bar चाहिए तो आप इसको activate किजिए आपको Android Pie का gesture चाहिए तो back home और oneplus के तो आपको last वाला navigation gesture यूज़ करेंगे तो यह सारी चीज़े आपको इसके अंदर देखने को मिल जाती है button and gesture में बैटरी के अंदर जाते हैं तो battery saver, battery optimization, adaptive battery, last full charge यह सारी चीज़े आप आप देख पाते है screen usage, since full charge यह सारी चीज़े और view detail usage यहाँ पर आप easily check out कर पाते हैं battery backup इसका काफी better है, charging speed जो है normal ही है कहीं आप सुचेए कि नहीं बहुत ज़्यदा charging speed अच्छी होगी इसके अदर नहीं charging speed normal ही है कोई ज़्यदा slow नहीं है, कोई ज़्यदा fast नहीं, battery backup ज़रूर इसका अच्छा हुआ है last के previous version के मुकाबली देखा जाए तो बाकि security and lock screen में मैंने आपको बतावी है, fingerprint perfectly काम कर रहा है, but आपको यह ध्यान रगना है कि जो इसका face unlock का feature आता है आप उसको use नहीं करेंगे, otherwise जो है आपका Google गर जो face lock होता है वो भी काम नहीं करेंगा, जो smart lock में, आपको trusted faces में जाके मिलता है, उसके थुरू जो है आप face unlock क इसको इसमें setup कर सकते हैं, तो आपने जो face unlock का feature है, OnePlus का, इसको use नहीं करना है इसके अंदर, बाकि utilities में जलते हैं, तो आपको gaming mode, parallel apps, app locker, scheduled power on, off, यह pocket mode वेरा, यह सारे mode आपको मिल जाते हैं, जो कि perfectly काम करते हैं, इसमें दिखते हैं, आपको इसके अंदर digital well-being मिल जाता है, इसके अंदर, जो है, ANX, MIU camera है, उसको भी install कर सकते हैं, अपने phone को root करने के वाद, तो camera आपसके अंदर Google camera यूज़ कर पा रहे हैं, ANX का MIU 10 camera भी यूज़ कर पा रहे हैं, CU का SIM perfectly काम कर रहा है, reboot वगरा में कोई issue नहीं है, ambient display perfectly में आपको काम कर दिखा दी, fingerprint काम कर रहा है, मैं आपको दिखा देता हूँ कि benchmark score क्या मिलता है, इस रों को, जिसे थोड़ा सा आपको idea हो जाए, तो यह दिखिए benchmark score मिलता है, 268352, अब मैं एक बाद PUBG को launch कर देता हूँ, आपको दिखा देता हूँ कि PUBG इसमें किस mode पे चलता है, और कोई touch का issue तो उसमें देखने को नही करते हैं एक बाद, यह दिखिए, PUBG लाँच करते हैं, आपको gaming mode का option विल देता है, आप इसको ok कर दीजी, उसके बाद, वन प्लस का gaming mode आपके फोन के इंद एक्टिव हो जाएगा, और PUBG आप एक gaming speed booster तर इसमें खेल पाएंगे, तो यह दिखिए इस टाइम पे आपकी screen क्यों पर PUBG के game है, हम PUBG में कोई भी touch का issue नहीं है, PUBG perfectly काम करता हूँ है, अगर हम बात करें, ग्राफिक्स mode की हम कौन से mode पे खेल पाते हैं, तो मैं आपको दिखा ज़ता हूँ, आप इसमें maximum HDR mode पे जा सकते हैं, और frame rate को ultra practice के अंदर PUBG game को easily enjoy कर सकते हैं, अब last and most important step की आपने इसको install क इसे करना है, तो मैंने आपको शुरू में का था, installation process थोड़ा सा अलग है, आपको सारी चीज़े perfectly देखने पड़ेंगी, किन-किन फाइलों को आपको flash करना है, तो मैं आपको storage में दिखा देता हूँ, आपको कौन-कौन से फाइले चाहिए, एक तो चाहिए आपको oxygen OS beta की zip file जो की 1.760 GB की है, सेकंड आपको चाहिए vendor patch, जो आपको vendor को patch करेगा, थर्ड आपको चाहिए IR face unlock, जो face unlock जो Google का trusted face है, उसको active करेगा, disable force inscription की zip file चाहिए, जो force inscription है आपके phone का, उसको fix करेगा, और चाहिए Google Play Store, यानि Google AP के mirror, जिसे बोलते है Google Play Services, updated, तक कि Google Play Services आपके phone में काम कर ये सबी फाइलों के link आपको description में मिल जाएंगे, और Google camera भी आपको मिल जाएगा, इन सब फाइलों को save करने के बाद, आप अपने phone को power off कर देंगे, और custom recovery पे बोट करेंगे, हम अपने phone के अंदर pitch black recovery कर रहे हैं, तो volume up, power button के तरू हम pitch back recovery में जाएंगे, तक हमारा phone custom recovery पे आ आपको wipe कर दीजे, और उसके बाद आपको सारी फाइलों को एक एक करके flash करना है, पूरा reboot करके बताऊंगा, सारी चीज़ों को fix करके बताऊंगा, कैसे आपने इन सब चीज़ों को fix करना है, बाद में, आप देखिए सब से पहले आप Oxygen OS के room है, Oxygen OS पीटा, उसको select कीज़ इसको flash कीज़े, यह 1.87 GB की file थी, थोड़ा सा time लेगी, तो हम थोड़ा सा wait कर लेते हैं, इसको finish होनेगा, तो यह देखिए Oxygen OS की file flash हो गए, इसको install कर लेजे, यह एक कुछ second में install होती है, उसके बाद आपका vendor patch उसको flash करेंगे, उसके बाद जो आपका face unlock का fix है, आप उसको install करेंगे, तो हम face unlock के fix को भी इसको install कर लेते हैं, यह चारों फाइले आपने एक साथ install कर लेनी है, reboot system do not install, अब कुछी देर में आपका phone बूट होगा, बूट होने के बाद मैं आपको बचाऊंगा, Google Play Services और Wi-Fi किस तरीक इसे काम कर रहे हैं, और कैसे आप उनको setup करेंगे, ताकि दोनों चीज़ा perfectly काम करें आपके phone के अंदर, तो यह देखिए, boots की नागी है, हम थोड़ा से time लिखते हैं, इसको boot होने का, तो यह देखिए, finally हमारा जो phone बूट हो चुका है, आपको कुछी इस तरीके एस में pages देखने को भी लेंगे, connect to Wi-Fi or finishing system of date, जो काम नहीं कर करेंगे, और आपके phone में जितने भी Google application है, वो ठीक तरीके से update हो पाएंगे, और perfectly काम करेंगे, अब उसके बाद, आप simply Wi-Fi पे tap कीजिए, इसको इसके Wi-Fi को यहां से setting पर जाएगे, और उसके बाद आप Wi-Fi को इसके अंदर setup करेंगे, और आपके phone के अंदर सारी चीज़े perfectly काम करना, जो है, start हो जाएंगे, इस तरीके से पहले आपको Google Play Services की जो फाइल है, उसको select करना है, फिर उसके बाद जो भी आपका Wi-Fi पास्पोर्ट के रहा है, उसको setup किजिए, और सारी चीज़ों को आप आप easily अपने phone के अंदर use कर पाएंगे, और Google Camera को भी आप आप directly इस में install कर सकते हैं, तो उम्मीद करता हूँ, आपको ये आज का वीडियो और आज का ये रोम पसंद आया होगा, इस रोम को आप as a daily driver जो है, यूज कर सकते हैं, मैं नीचिस का पूरे सारे links mention कर दूँगा, और साथ ही साथ XDA का जो इंका thread है, उसका भी लिंक हूँ दे दूँ और जहां आप उनके developer से जाके बात भी कर सकते हैं, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूरेगा, और notification bell को जुरूर प्रेस कर दीगा, ताकि आगे चलके आपको Poco F1 के related काफी सारे वीडियो के updates मिलते रह सके, तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए टेक केर और बबाए